आपने के कहवत तो सुनी ही होगी कि बाल की खाल निकालना, इसका मतलब तो आप सभी जानते ही होंगे, लेकिन हम आज आपको इस मुहवरे का दूसरा मतलब बताने जा रहे हैं जी हाँ, क्या आप जानते ही कि आप जिन बालों को कटने के बाद छूना भी पसंद नहीं करते, जिसे कचरे के डिब्बे में फेक दिया जाता है, आपके वही बाल सोने चांदी की तरह कीमती है, इन कटे बालों से दुनिया ही नहीं बलकि हमारे देश, भारत में भी लोग कर माई कर रहे हैं, तो अब आप समझ गए होंगे कि इस मुहावरे का दूसरा मतलब क्या है, आइए, जानते ही कि क्या राज है इन कटे हुए बालों का और कैसे ये कटे हुए बाल करोडों रूपे कमाने का साधन मनते हैं, भारत और चीन बाल के व्यापार में सबसे आगे है दोनों ही देश दुनिया के कई हिस्वा में कटे हुए बाल ट्रांसपोर्ट करते हैं, भारत में चेन नई और कोलकाता का नाम इस पिजनिस में सबसे आगे है, दहिंदू में एक रिपोर्ट छपी थी जिसमें ये बताया गया था कि चेन नई में कई महिलाएं घर घर जाकर बाल इखटे करती हैं, उन्हें बालों के वजन के हिसाब से पैसे दिये जाते हैं, जैसे 50 ग्राम बाल के बदले 50 रुपे मिलते हैं, इस तरह बालों को नौन रेमी हेयर या कॉम्ब वेस्ट भी कहा जाता है, यही बाल बड़े व्यापार का जरिया बनते हैं, जैसे सलून म पारलर में या मंदिरों में मनत की तोर पर जो बाल जड़ाय जाते हैं, उन्हें भी बेज दिया जाता है, उन कंपनियों का जो विक बनाती हैं या वो कंपनिया जो नकली बाल लगाकर बाल लगाने का काम करती हैं, साल 1840 में पहली बार बालों के बिजनस के बारे में पता था यही नहीं फ्रांस के कई गाउं में बालों की नीलामी भी होती थी यही नहीं इसके अलावा यूरोप और अमेरिका जैसे देशों में भी बालों की जरुवत बढ़ रही है 19-वी सदी में देखा गया था कैथोणिक देश स्पेन फ्रांस और इटली जैसे देशों में कॉन्वेंट में आई नई लड़कियों के बालों को रस्म के तोर पर काट कर पेश दिये जाते थी इसके बाद भी कारोबारियों को और बालों की जरुवत पड़ी तो जैपान से बालों को इंपोर्ट किया गया फिर यूरोप और अमेरिका के व्यापारी चीन पहुँच गए जैपान के मुकाबले चीन के बालों को खुब पसंद किया गया पहले वर्ल्ड वर के बाद धंदा मंदा पड़ गया वक्त के साथ एक बार फिर बालों का व्यापार बढ़ने लगा एशिया के देशों में इसमें सबसे ज़्यादा आगे निकल पड़े चीन इसका बड़ा एक्सपोर्टर रहा लेकिन कुछ समय बाद ही वो पीछे हो गया इसका मुख्य कारण था कि अमेरिका ने चैना के बालों को कम्यूनिस्ट बताते हुए बैन कर दिया और फिर इस व्यापार में भारत आगे निकल आया आजादी के पहले से भारत में ये कारोबार चल रहा है भारती महिलाओं के बालों को अंग्रेज बहुत पसंद करते थी भारत में ये कारोबार करोडो रुपे में होता है बालों का कारोबार कैसे होता है अब हम आपको इसके बारे में बताते है बालो को तीन जगों से इखटा किया जाता है सैलून से डोर टो डोर कोलेक्शन करके और मंदिरों में दान किये गए बालों से इन तीन तरीकों से बाल कारोबारियों तक पहुँछते हैं फिर इन बालों को साफ करके विदेशों में बीचा जाता है मंदिर वाले बालों के लिए एक टीम है जो मंदिर में बालों की नीलामी करती है ये सुविधा ओनलाइन भी है तिरुपती बालाजी देव स्थानम बोर्ड रोजाना करीब 500 किलो बाल इखटा कर लेता है फिर ये उक्षन के जरिये 25,000 रुपे प्रती किलो बीचा जाता है साल 2015-16 में इन बालों को बेच कर टीटीडी में 200 करोड रुपे खटा किये बड़ी कमपनिया इन बालों को धोकर साफ पानी में सुखा कर दुगनी कीमत पर भीज देती है मार्केट में दो तरह के बालों की डिमांड जादा रहती है रेमी हेर जो बाल समाल लंबाई के होते हैं इन में बनने वाली विग सबसे अच्छी होती है जो एक साल से भी ज़्यादा वक तक चलती है दूसरी होते हैं वर्जिन हेयर ये सबसे अच्छी क्वालिटी के होते हैं क्योंकि इन पर किसी भी प्रकार के केमिकल का यूज नहीं किया गया होता है इन बालों को सीधा ही बेज दिया जाता है अब विश्व मार्केट में वक्त के साथ इनसानी बालों की सप्लाई करीब 40% तक बढ़ गई है और इसका शेयर दिया जाता है हाई क्लास सोसाइटी यानि की अमीर लोगों को और फैशन इंडर्स्ट्री को पूरी दुनिया में इनसानी बालों का कारोबार 22,500 करोड रुपे का है और ये कारोबार हर साल करीब 10% की दर से बढ़ रहा है आकड़े ये भी बताते हैं कि साल 2023 तक की कारोबार 75,000 करोड रुपे तक का हो जाएगा साल 2018 में अकेले भारत में 500 करोड रुपे का कारोबार किया था जो दुनिया के कुल एक्सपोर्ट का आधा है विश्व इस्तर पर देखें तो साल 2014 से लेकर अब तक करीब 40% का एजाफा हुआ है छोटे और रभ बालों का यूज टोईज बनाने गद्दे और कपड़े बना कीजिए साथ ही तेश रोजाना की खबरे सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन